कैसा दर्द ये मिला है रबा सहा नहीं जाए दुख भी कहा नहीं जाए चुप भी रहा नहीं जाए किसको हाल ये सुनाए दिल ये समझ ना पाए रबा भर राए है ये नैना रबा भर राए है ये नैना रबा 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 चले जी चले रबा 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 क्या मतलब है दो मेरे बैसे वापस चल्लो पर पानी में डूप मना का क्या कर रही है चंदा उसब लुक देख रहे हैं तो देखते रहे हैं मैं क्या करूँ इनका तो काम ही है देखना सड़के बीचों बीच कोई किसी को मार के चला जाए तो भी यह लोग देखते ही रहेंगे ना कुछ बोलेंगे ना रोकेंगे ब्लड प्रेशर काबू में रखा करो एतराज की सबाग कुछ नहीं आता तुम्हे वाजिया तुम भी ना इनी लोगों की तरह आमियाना सोच की मालिक हो हां क्यूंकि मैं आम हूँ पर मैं हां सूँ क्या हो जंजा मैं आई कमाल की इंसान है जो कहती है ठीक कहती है वह जल्दी हाथ चला दुकान बंद करके आया हो खाने को चार रोटियां तोड़ती हो और हाथों में दम नहीं कटो रही हूँ तो खाक कर रही है इतना वक्त लगा दिया कहक बंद कान देखकर वापस लोट रहे होंगे नुकसान तेरा बाप पूरा करेगा उस मन्हूश चंदा की जगा अगर बेटा जना ओटा ना तो बाजू बनता मेरा दुकान समालता मगर ना एक बेटा तो देना सकी और पाते करती है जल जल दिकर हाथ चला मैंने तुम्हें कह दिये इस ज़िए जरी ज़िए लगता है कासिम भाई के शामत लिखिया जमेरे हाथ छोड़ो जंदा उंकल जाती मामला है जा मतलब है जाती मामला कह के कर के जालमों को शयर देते है जर्मेर नहीं रखना दबहो जाए यहां से जोड़ो लगता जल उठ निकल यहां से नौरीन भाबी यह क्या लों मान अगा रख है कासिम भाई मैं किसी को जवाब दे नहीं हूँ तुम्हारी ऐसी की तैसी तुम औरत पर हाथ इठा और चंदा देखती रहे चंदाओ क्या हुआ नौरीन भाबी अधर मत देखो मुझे देखो अब बोलो क्या हुआ कासिम के तेंक में बांचू इसलिए मुझे गड़ सिंका रहे है शरम नहीं आती कासिम भाई सुना नहीं है तुमने रिज्क औरत की किसमत से आता है और उलाद मर्द के नसीब से अब तुम्हारे नसीब में उलाद नहीं लिखी तो इसमें नौरीन भाबी का क्या फूसूर है चंदाओ ये मेरे घर का मामला है ये औरत के हक का मामला है औरत पर जुम करो कि चंदाओ जरूर बोलेगी चंदाओ तुम मेरे घर के मामले में टांग अड़ा के इच्छा नहीं कर रही हो क्या अच्छा है और क्या बुरा ये तो मुझे नहीं पता मगर आइंदाओ तुमने नौरीन भाबी पर हाथ उठाया तो चंदाओ से बुरा कोई नहीं होगा जब तक इन लों के जहालत नहीं खतम हुथी मेरा मूट कभी ठीक नहीं होगा इसका मतलब ये है कि उमर भर तुमारा मूट खराभ ही रहेगा क्या मतलब चंदाओ ये जहालत कभी खतम नहीं होगी तो फिर मैं सारी जिन्दगी इन लों के खिलाफ रहूँगी तुम क्यों खिलाफ रहती हूं उतने लोगों के? मैं लोगों के नहीं, उनके जहनों में बुरी सोच के खिलाफ हूँ मैं तो इंसान से बहुत प्यार करती हूँ और अगर सब लोग एक दूसरे से प्यार करना शुरू हो जाए न तो यह दुनिया जननत बन जाए, नौवल पढ़ने छोड़ दो जन्दा वो, हरकते देखी है अपनी मैंने क्या कह दिया है कभी लड़की नहीं देखी, बेशनम ऐसे देख रहो जिसे खा जाओगे इतनी जूतिया मारूँगी ना कि ना नियाद आजएगी अरे बेहन जी, मैंने आपको क्या क्या दिया बेहन बोल दिया ना तो चल, निकल यहां से वाना बहुत मारूँगी, निकल देखा कैसा बेहन तरह बदला है साथ में अच्छा छोड़ो इन बातों को अब मुझे ये बताओ कि अगर कासिम भाई ने अब तर चार्चे से तुम्हारी शिकायत कर दी, तो क्या कर होगी? माफी मांग लोगी, सिंपल अब घर चलें, हम मा इंतिजार कर रही हूँ हाँ, चाँ क्या हुआ चंदा? क्या हुआ? फिर से तर्द हो रहा है? पहुष इतर दो रहा है पहुष या तो मैसे करो, मेरे साथ घर चलो फुछ देन आराम कर ले ना फिर घर चली जाना उटो, उटो, शाबाज, उटो आप सरकरदर्द कैसा है? कुछ पेतर है आप शुकर है लब, गरम गरम चाय पियो मेरे, थैंक यू चंदा, अपने से अपने साथ है मेरे सरका टेस्स करवालो क्यों? अल्ला ना करे कोई मसले वारी बात ना हो क्या मतलब? देखो यो रोज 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 इतना शदीद दर्द होना कोई अच्छी बात नहीं इससे पहले कि कोई बड़ी बिमारी हो जाए मुकमल इलाज कराओ इसका कॉलिज की फीस तक तो अम्मा लड़ लड़ के निकल वाती है अबा से एरी शकल देखने के रवादार नहीं है इलाज के पैसे कहां से देंगे? अल्या तुम फिकर ना करो मुझे कुछ नहीं होगा सौ साल जियोंगी मैं अरे याला इस नहुसत को उठा ले बाप के सामने बज़बानी करती है ऐसी उलाज से तो बे उलाज होना बेतर है मरती भी नहीं है ये मनुस बहुत मज़े की चाय है क्या करते हैं आपके शोहर? परचून की दुकान है जी परचून की? जी जर्नल स्टोर है माशाला बहुत अच्छा कमाते है अच्छा अच्छा मेरी चंदा बहुत अच्छी है खाना पकाना असी लाई कड़ाई सब जानती है माशाला कहां पर है चंदा? वो अभी तक कॉलेज से वापस नहीं आई अच्छा अच्छा कौन सी क्लास में पढ़ती है? बिये कर रही है खेर से माशाला अरे लो चंदा आ गई अरे वामा बिसकेट निमको साथ में चाय आज से लगता है पूरी आयाशी हो रही है आउंटी आप कौन है? यह लड़के की मा है तो मैं देखने आई है राश्दा अच्छा तो आप मुझे बहू बनाना चाहती है हाँ चंदा खेर से मेट्रिक पास है मेरा बेटा माशाला दस जमातें बढ़ावा है करते क्या है में महसूब खेर से LDA के दफतर में नाइब कासिद है माशाला मा नाइब कासिद वाह 120 गस का मकान है मेरा पहली बीवी कुछ अच्छी नहीं थी बहुत बुरी थी खिद्मत तो नाम को नहीं थी ना मेरी ना मेरे बेटे की तलाक नहीं देते तो और क्या करते यह तस्वीर है मेरे लाल की अरे वाह माशाला गब्रू नौजवान पहले भी शादी-शादी खेल चुके हैं भई जब बहु घर का काम नहीं करेगी तो कौन रखेगा उसे अपने घर में तो आपको बहु नहीं नौकरानी चाहिए क्या मतलब चंदा चुपूचो मुझे बात करने दो अमा, जिन्दगी मैंने गुजार नहीं है आउंटी, आप जा सकती है ये क्या मजाग है? चंदा मजाग तो आपने लगा रखा है आउंटी अपने राजकुमार की कुन देखकर लड़की तलाश करें बहार जाने का दर्वाज़ा वहाँ है तौबा तौबा गजभर की जबाने इस लड़की की अच्छा ये जाते जाते अपने यूसुफ सानी की तस्वीर लेती जाओ वरना बिला वज़ा इस पे रखकर समों से खाने पड़ेंगे और चुपा कर लेके जाना कर इक फरिष्टों की नजर ना लग जाए चंदा रसकर खाला आप कहां चली आपसे तो अभी मेरा हिसाब बाकी है घर में लब बच्चे भूके बैटे हैं मुझे उन्हें खाना देना है चली जाना चली जाना एक बात अपने पल्ले से बाल लो आज के बाद अगर इस घर में कोई भी रिष्टा लेकर आई ना मुझसे मुरा कोई नहीं होगा तांगे दॉर्दे हो तुमारी चोड़ा हो हो नहीं लाती पापा नहीं लाचा आपने बच्चे को खाना खिलाओ अब शाम को अबने बाप को तुम ही जवाब देना है हां माँ, अब आपको में समाल लोगी चंदा अचंदा मुरी बच्ची पहां बस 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 लोग़ा बस बस लोग़ा आज वाँ आज़ बच्ची बस यह बट्चो चोड़ा चोड़ा जो लिट जा मेरी बच्ची अबस नहीं बदाज तो रहा हो मेरी बच्ची मैं दबा देती हूं मैं दबा देती हूं तुम सोचो मेरी बच्ची या अलाख है अख्तर चाचा आओ कासमीया क्या चाहिए मदद चाहिए आपकी कैसी मदद आज मेरे अपनी बीवी के साथ जगडा हो गया तुम मुझे क्यों बता रहे हो तो इसलिए के मेरे मामने में तेरी बेटी जरूर कूटती है अरे क्या किया चंदा ने? वो बत्तमीजी की, वो बत्जबानी की ये खुदा की बना चंदा ने तुम से बत्तमीजी की? तो और क्या मैं जूट बो रहू हूँ? देखो चाचा हमसाया होने का मतलब यह नी क्यों मेरे मामलात में टांग अराती फिरे तुमने भी रुक्साना चाची को बहुत बार पीटा है, हम कभी बीच में हैं, अगर उसका यही रवईया रहना चाचा, तो एक दिन तुम्हारी नाग कटवा देगी, देखो भी कासम मिया, आज के बाद चंदा तुम्हें तंग नहीं करेगी, चाचा अगर चंदा तुम्हा तुम्हारी वज़े से चुप कर गया हूँ, देखो कासम, मैं चंदा के रवईये की वज़ा से तुम्हें माफी मांगता हूँ, आज के बाद उस नामराज से तुम्हें कोई शिकायत नहीं होगी, चाचा अंदा शिकायत नहीं हो तो अच्छा है, ओ रुक्साना, कहा मर गी यह तुम्हें जी, यह पानी, कहा है तेरी साब दादी, कौन चंदा, वा, तो उन्हें बड़े दस बेटे जने हैं, जो मुझ से इस तरह से पूछ रही है, उसके सर में दर था, कॉलिज से आके सो गई, दा उठा के ला उसको, अभी तो सो ही है, जाग जाएगी थोड़ी द के शिकायद किए मुझ से, शिकायत? कैसी शिकायत, बहले वालों के जाती जमलों में बोलती है तेरी बेटी, ना कट वा के रख दी है मेरी, जांट से मार दूगा उसको, वाला बेटी जात ki भीalter से इस तरह से कोई शिकायत आती है, नही नहीं, जरूर कोई बात हुई मैं चंदा को जानती हूँ, बिलावजा किसी की मामले में दखल अंदाजी नहीं करती हूँ कर तरफदारी, तू नहीं करेगी तो और कौन करेगा, अरे तेरे ही लाड़ प्यार ने उसको बिगाड के रखा है पहले पूछ तो लें उससे, क्यों बिलावजा लाल पीले हो रहे हैं? बिलावजा? यो बेश शर्मो की मलका, बेटी की घर में शिकायत आही है, ये वजा काफी नहीं है अच्छा, चंदा जाग जाएगी तो पूछ लेचे का, पानी तो पिये ना पानी की ऐसी की तेसी, उस्याना वो तो लम हान की पोती, तो बेचना उसको मेरे पास खानो देड़के रख दूँगा उसकी चंदा, उच्छो बेटा, शाम हो रही है माँ उच्छायो, उच्छो ना माँ अब आ गये, अरे वो तो बहुत पहले से आ चुके, चंदा, मुझे बात तो बताओ, तुम्हारी कासिम से कोई बात हुई थी अमा, आपको किसने बताया? जो पूचा है ना, वो बताओ अमा, मैं आज कॉलिज से वापस आ रही थी ना, तो कासिम भाई नौरीन भाबी को इतनी जोजोजोड से पीट रहे थे, मुझे रहा नहीं गया, मैंने भी खरी-खरी सुना दी क्या ज़रूरत थी पराई आफस सर लेने की? कमाल कर रही अमा, कासिम भाई इतनी जोर-जोर से पीट रहे थे, और नौरीन भाबी को घर से धक्के दे के निकाल रहे थे, सिर्फ इस बात पर कि उन्हें अलाद नहीं दे सकती, ये भी क्या बात हुई? कासिम जाने नौरीन जाने तुम कौन? माँ क्या हो गया? खुद ही तो कहती है, चंदा तुम तो खुदाई खिदमतकार हो कासिम ने तुम्हारे अबबा से शिकायत की है, और अब वो घुसे में भरे बैठे हैं, खाना तक नहीं खाया उन्होंने काना नहीं खाया? नहीं खाया अबबा हैं खाहना? अपनी अपनी कमरी में तुम कहां चली? अबबा को खाना खिलाने? तुमारी शेकल देखने की रवादार नहीं है वो चानती हैं अमा तो फिर बैठ साओ यहां अम्मा, सुभा से भूके होंगे वो, और फिर इस उमर में फाका करेंगे ना, तो कमजोर हो जाएंगे, तो मैं खाना देख रहा दे, अरे चद्दा, क्या करती है ये लड़की? चंदा, वो तुमारी शिकल से चड़ते हैं और तुम? जब तक वो अपने दिल की भड़ास नहीं निकालेंगे ना, खाना नहीं खाएंगे, चंदा, वो तुम्हें बहुत बाते सुनाएंगे, खामखा तुमारे दिल दुखेगा, फिर खाना तो खालेंगे ना, असलाम लेकूम अबबा, अबबा, खाना खाले, थोड़ा से जहर ल आदे मुझे, वो फाक लोगा, नौरीन भाबी बिचारी रोज अपने नाकरदा गुनाहों के मार खाती है, अब उलाद नहीं हुई तो इसमें उनका क्या कसूर है, आप खुद बताएंगे ना, एक कुदरती माजूरी है, नौरीन भाबी के इसमें क्या गल्ती, रुकसाना है, रुकसाना, जी, दे जा इस मनुझ को बाहर, और बताते इसको के मैं इसकी शकल नहीं देखना चाहता हूँ, अब आप मैं चली जाते हूँ, आप खाना खाले, अब रिस्क से कैसा जगडा, इसको बताते, के मैं इसकी शकल नहीं देखना चाहता हूँ, इसकी वज़ा से मेरा दिल दुखाय कासिम से माफी मांगनी पड़ी है मुझे अगर इसनी ये हरकते नहीं छोड़ी न तो इसको घर से बाहर निकाल दूँगा मैं अबबा, हरकत नहीं, मैंने तो सबक सिखाया था कासिम भाई को अगर वो दुबारा ऐसा करेंगे तो मैं फिर वहीं करूँगी जो पहले किया है अरे याला, इस नहुसत को उठा ले बाप के सामने बज़बानी करती है ऐसी उलाद से तो बे उलाद होना बेतर है मरती भी नहीं है ये मनुस बाप के सामने बज़बानी करती है ऐसी उलाद से तो बे उलाद बना बेतर है मरती नहीं है मनुस परीदन आई थी आज घर बे जी आई थी आई थी आज गर बे जी आई थी उसने रिष्टा बताया उसने हाँ बहुत ही गैर मुनासिब रिष्टा बताया था मैंने साफ इंकार कर दिया गैर मुनासिब क्या मसलब चालिस साल उमर थी लड़के की मर्द बड़ा ही अच्छा होता है मतलब आपको कोई दरास नहीं है उमर चोटी हो या बड़ी हो इससे कोई फरक नी बढ़ता तो फरीदन को फोन कर और इसको बोल के कल उनको बलवा ले मगर अगर मगर कुछ नहीं जो कहा है वो कर मुझे हर सूरत में इस बोच को कंदों से उतारना है चीक है लेकिन एक बड़ फिर सोच लेना आपका जो कहता हो ना वो करती जा वरना तेरी लाडली के साथ-साथ तुझे भी घर से निकाल दूँगा चल्द दफ़ो यहां से चंदा, चंदा, चंदा चंदा चंदाij! यालनए हैं की होगल, चंदा, चंदा. यालना मैं क्या करूँ, मैं क्या करूँ? ऐसको माँ कर बताया रॐ…… चंदा, मेरे बच्ची होजमिया। चंदा, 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 चंदा होजमिया, मेरे बच्ची, चंदा, एक खास वक्त में शडीद सरदर्द होना, छटके पढ़ना, मुँसे ज्ञाग निकलना, बेहोशी तरही हो जाना, ये कोई आम दर्द नहीं है। डॉक्टर साब, मामूली सा दर्द होता है, गोली कहाती हो तो ठीक हो जाता है, क्यों अमा? हाँ, चंदा, ठीक है रिए रप्टर साब देखे, इस दर्द की वज़ा मालूम करने के लिए आपका CT scan करवाना होगा। उसके बाद ही कुछ वसूख से कहा जा सकता है। मैं ये टेस्ट लिख रहा हूँ, आप ये टेस्ट करवा के फिर आप मेरे पास वापस आई है, फिर देखते हैं। डॉक्टर साब, कोई गबराने की बात तो नहीं है। रिपोर्ट आने पर ही बता सकता हूँ, फिकर ना कीजे, मैं अपनी तसलिग लिए टेस्ट करवा रहा हूँ। चले हमो, शुक्रिया। ओ, तू कौन में खामखा, कौन है तू निकलिया से। एक तो गलती तुमारी खुद की तेज बाइक तुम जला रहे थे, उपर से चाही करे हो। तेरी माँ बनने की कोशिश मत करो, मैं उनसे बात करो, निकलिया से। तक तुमीजी किसे करे हो हां। गिरेबान छोड़, गिरेबान छोड़! अरे फरीदन बहन, तरह बात तो सुनो। हाँ, बोलो अख्तरमिया। तुमसे रिष्टे के लिए कहा था और तुमने कुछ भी नहीं किया। कल लेके गई थी एक लड़के की माँ को तुम्हारी चंदा दिखाने। तो क्या लड़के की माँ को मिल्हूस पसंद आ गई? तुम्हे रुकसाना ने नहीं बताया। क्या? यही कि चंदा ने लड़के की माँ को घर से जलील करके निकाल दिया। अरे, क्या कह रही हो तुम? अरे, अख्तर भाई, लड़के की माँ तो सर पे पाऊ रखके भागी है। वरना चंदा तो उसकी जान ले लेती। तुम्हें बताया नहीं रुकसाना ने? तुम्हारी बेटी के कर्तूत? इस रुकसाना को तुम्हें देखता हूँ। तुम एक दो रोज में कोई और रिष्टा लेकरा हूँ। अरे, ना भाई, ना! मुझे अपने जान बहुत अजीस है! पहले तुम अपनी सूर्मा बेटी को मनाओ रिष्टे के लिए! फिर कोई रिष्टा दिखा दूँगी! अगर चंदा नहीं मानती तो मुझे माफ करो! अरे, परीदेन! परीदेन! चलो बटेवा अए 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 किल भी एए चला अचो अमा हाँ टेस्ट के लिए चार हजार रुपे कहां से आएंगे? तुमारे अबबा से लूँगी और कौन देगा? अमा, घर में वो मेरा वजूद तक तो बजाश कर देंगे और आप सोच रहे हैं को मेरे टेस्ट के लिए चार हजार रुपे देंगे चंदा, उनसे पैसे लेना मेरा काम हाँ इलावजा में आप दोनों की लड़ाई होगी, छखड़ा होगा रहने देंगे पैस के दुरूबत नहीं हुए, बिल्कुल ठीक हूँ चंदा सरदर से जो तुमारी हालत होती है ना मुझसे देखी नहीं जाती लकी एक बार इलाज हो जाएगा मेरी तसली हो जाएगी हाँ ताला खुले मतलब तुमारी अबबा हो गए इस इस वर्प अल्ला खैर करे कहा गई थी इस मनूस को लेकर आप भाज यतनी जल्दी कैसे आ गए जो पूछा है उसका जवाब दे बगाएर इजासत कहां मतलगश्ट करके आईए तू वो हम गए थे वो ही तो मैं पूछ रहा हूँ कहां गए थे अबा मैं बताती हूँ तुस्से कोई बात नहीं होगी हाँ तू तू ये सरजुकाई का घड़ी है जो पूछा है फूट फूट मुसे फूट अमा बता दो इसमें जपाने वाली क्या बात है वो वो चंदा के सर का दर्द बढ़ता जा रहा था चंदा को हस्पताल लेकर गई थी इस ट्रामे बास को हस्पताल लजाने की क्या जरूरती तेना वज़ा तीन सु रुपए आने जाने पर लगए होंगे पैसे क्या बेटी से ज्यादा है बिल्कुल है ये सरदर्द का बाहना करती है और तेरा कलीचा मुझ को आता है कान खोल कर सुनने रुकसाना आज के बाद अगर तुने इसके इलाज पर एक रुपया भी लगाया ना तो मुझ से बुरा कोई नहीं होगा तो क्या इसे बरने दू इसे आपको पैसो की पड़ी है मेरी मची दर से हलकान होई जा रही है जबान चलाती है मुझ तोड़ दिना मेरी हुटवे मेरी अम्मा को नहीं मार सकते आप तू बीच में मत पढ़ मन्हूस तू हर्जा पिछे नहीं हटो आप अम्मा के बज़ा है मुझे मार लें कब तक पर्दे डालेगी इसकी हरकतों पर तू कौन से हरकते इतनी भोली ना बन रुकसाना तुझे क्या लगा कि ये मन्हूस लड़के की मा को बे इज़त करके घर से निकाल देगी और मुझे पता नहीं चलेगा लड़का मुझे पसंद नहीं था पहले बीबी छोड़ चुका था और बख्वास बनकर बात कान खोलकर सुन लड़का काला हो या पीला शादी शुदा हो या रंडवा मुझे हर सूरत में इस मन्हूस को इस खर से निकालना है अभी बेरी दुकान का वक्त हो रहा है रात को आके तुम्छे बात करूँगा समझे चिंदा ना किया कर मेरी तरफदारी तेरे अबबा तो पहले ये तेरे खिलाफ है मुझे बचा कर और घुसा ना दिलाया कर उनको मेरे होते वोए अबबा आपको मार नहीं सकते अमा और जब तो चली जाएगी तो पहर कभी छोड़ के नहीं जाओंगी आपको चंदा चंदा क्या वा चंदा चंदा अबे चंदा अ अब अब अमां अमां क्यों रो रहे हो? अबतावी तुम्हें क्या बेमारी लग गई है मुझे तो तुम्हारी फिकर खाय जा रही है माप, मुझे कुछ नहीं हुआ है, मैं बिलकुल ठीक हूँ तो फिर तुम्हे ये बैठे बिठाय क्या हो जाता है समझाया तो था, जब भी अपपा कड़वी दसीली बातें करते हैं तो सार मेदाय तो जाता है अभी देखें, बिलकुल ठीक हूँ नहीं, तुम्हे न दिल रखने के लिए कह रही है ठीक है, मैं ना खल तेरे टेस्ट करवाती हूँ टेस्कर आने के पैसे कहां से आएंगे अमा तुम्हारा मसला नहीं है पैसे एक और सी रहेंगे, प्रिशान ना बिलकुल ठीक मामा एक फूटी कौडी भी ने दूँगा मैं उस मनुस के लिए अगर चंदा को कुछ हो गया तो तो ठीक है, जान छुट जैगी मेरी इतने संग्दिल ना बने चंदा के अबाँ चंदा के टेस्ट करवाने बहुत जरूरी है टेस्ट को छोड़ रिश्टा देख, शादी कर उसकी अब एक लम्हे के लिए भी उसकी शकल नहीं देखना चाता मैं इस घर में समझी तू? चंदा के टेस्ट के लिए पैसे कहां से आएंगे? चंदा के अबाने तो इंकार करती है मैं अब क्या करूँ? हाँ मैं वोजिया को फोन करती है हेलो चंदा, अभी तक जागरी हूँ? चंदा नहीं मैं हूँ फोजिया अरे रुखसाना खाला आप? खेरियत चंदा तो ठीक है न? सब ठीक है मुझे तुमसे एक जरूरी बात करनी थी अगर वादा करो, इंकार नहीं करोगी अरे खाला, आप हुकम करें फोजिया आज मैं चंदा को लेकर हस्पताल गई थी फिर? डॉक्टर ने कोई टेस्ट लिखा है हाँ तो टेस्ट करवाने में क्या हरज है? करवा ले? कहां से करवाओं? चंदा के अबबा एक फूटी कौरी देने को तयार नहीं है और मुझे चंदा का तड़बना देखा नहीं जाता फॉजिया बिटा कहीं से भी पैसों का बंदबस कर दो मैं सारी जिनकी तुम्हारी मश्कूर रहूंगी और कहीं से भी पैसे इकटे करके तुम्हें लौटा दूंगी अरे खाला फिकर ना करें चंदा का टेस्ट भी हो जाएगा और अगर दबाईयों की जुरूत पड़ी तो बोवे में ले दूँगी चंदा मेरी सहेली नहीं मेरी बहन है खाला तुम्हारा भला करें तुम्हें तो मेरी मुश्किल असान कर दी मगर एक बात और करनी थी जी खाला बोलें फॉजिया चंदा को ये बात पताना चले कि मैंने तुमसे पैसों के लिए कहा था तुम तो जानती हो ना चंदा कितनी खुद्दार है अरे खाला क्या करना है कैसे करना है ये सब आप मुझवे छोड़ दें और इस कॉल का चंदा को कभी नहीं पता चलेगा अल्ला तुमें सलामत रखे जीती रो मेरी बच्ची अल्ला आपस खाला अल्ला आपस ये में रएस आपरकलो बच्ची खाला झाला याल याल कर्वोग ये समय ये sans塊 बस इतनी सी बात पर आप दोनों परिशान बैठें इतनी सी बात फॉजी अगर टेस्ट नहीं होगा तो इलाज कैसे होगा मेरी बच्ची के असारी उमर योही तरपती रहेगी आप फिकर ना करें खाला चंदा का टेस्ट भी होगा और इलाज भी अगर पैसे कहा से आएंगे? मैं दूँगी तुम दूँगी? हाँ मैं और तुम कहा से दूँगी इतने पैसे? मेरी कमेटी निकली है दस हजार की इतने पैसों में चंदा का टेस्ट भी हो जाएगा और इलाज भी अगर फॉजीया? अगर-मगर कुछ नहीं चंदा तुम मेरी सहेली हो तुम है नहीं मालूम कि मैं तुमसे कितना प्यार करती हूँ और तुमारे मेरी पैसे क्या अलग है? अरे? ठीक ही तो कह रही है तिनी पक्की सहेलियों में लें देन तो होता ही है न मगर अम्मा में जमा जोड करके फॉजीया के पैसे लौटा दूँगी तुम फिकर ना करो मेरी पच्ची फॉजीया ये लुपच्ची जाओ जाकर इसके टेस्ट करवा अमा? आप नहीं चलेंगी? नहीं बेटा मैंने खाना बनाना है देर होगी न तुम्हारी अपा बोलेंगे तुम लोग जाओ हो आओ जी खाला प्रुम लोग। झाल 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 हो गया टेस्ट हाँ हो गया लो ये जूस पियो वाँ बड़ी खिदमत हो रही है मेरी बातें मत बिना जूस खतम करो आप लो वैसे डॉक्टर्न ले टेस्ट यूं करवाया तुमारा मिझे क्या पता अपनी तसली के लिए करवाया हो गट है और अगर कुछ निकलाया तो शकल इतनी प्यारी है ना बातें भी प्यारी कर लिया करो कल रिपोर्ट आजे कि देख लेना कुछ नहीं होगा अल्ला करे ऐसा ही हो ऐसा ही होगा लो पकड़ो खुतम कर लिया है शाब बाश अजया वास्या वे तुम्हारा यह सन ओमर भर नहीं बोले और जिंदगी में जब भी ज़रूरत पढ़े तुम्हारी लिए प्ती जान भी रे दूँगी यही कहना था ना शाब बकवास बन गरो और चलो घर तुम्हारी अम्मा तुम्हारा इंतजार कर रियोंगी हाँ चुरो चलो ओ पाका लंदे देड में नजर नहीं रहता क्या अचल दाओ अचल दाओ सर क्या हो अचलो अब बड़े मिया अगर बाइक चलानी नहीं आती तो दुड़ाते क्यूं फिर रहे हो एक पाओ कबर पे और दूसरा केले के छिलके पर ओ बेशानम आदमी तुम्हारे बाप का अमर का आदमी और उसे बत्तमीजी कर रहे हो ओ ओ तूपान में खामखा कौन है तू निकल यहां से एक तो घलती तुम्हारी खुद की तेज बाइक तुम चला रहे थे उपर से चढ़ा ही करे हो तुम्हा बनने की कोशिश मत करो नहीं से बात करो निकल यहां से तुम्हीजी किसर करे रहे हो हाँ किरिवां जोड़ किरिवां जोड़क अपिसको चोड़ा ही झाहिए इसको ना इतना मारो किसके सारे ढ़न तोड़्त ही तो तूबलती उकलते हैं पूसर्प अधिन निकल यहां से होग अधिन मैरा पदर कॉसूप है हीजज़ को और तुम्हे हीय थे हुडों क है अबे हलका लिया है भाई को, आथ की उंगलियों पर नचाता हूं घरवालों को, बस शादी होने वाली है जल्दी, अगली मुलाकात उससे शादी के कार्ड के साथ होगी जा बख्वासकी तुने, जा बख्वासकी तुने, जा बख्वासकी पॉन को खोल कर सुन ले, कल तहरा बेंद तुम्हें देखने के लिए आ रही है और मैंने उनको हां कर दी है रुक्साना, ये बात अच्छी तरह इस मल्हूस को समझा दे आप उनको यहां लेकर आए, मैं ब कर दो दो उनको खोल क flourाओी तुम्हें तुम्हें का सी्फची तुम्हें मैं का सीरा